तो chhattisgarh में 1 जनवरी से बीएड और डीएलएड वाले स्टूडेंट्स के लिए नया नियम जो है लागू होने वाले हैं, जो कि काफ़ी अच्छी अपडेट्स हैं, बहुत ही अच्छी सौगात आप ऐसे हर एक स्टूडेंट्स के लिए होने वाला है। 55,000 सरकारी स्कूलों में जो है आप शिक्षक लगेंगे। बीएड व डीएलएड उत्तीर्ण अभ्यर्थी इसके लिए पात्र होंगे। बीएड और डीएलएड उत्तीर्ण अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से जो आप फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। किस तरह से आप इसके लिए मेहनत कर सकते हैं, किस तरह से आप इसके लिए तैयारी कर सकते हैं, किस तरह से आप जो है हार्ड वर्क कर पाएंगे, किस तरह से आप जो है प्रिपरेशंस कर पाएंगे, जिससे कि आपको कामयाबी मिल सके, जिससे कि आपको सफलता मिल पाए। देखो, लगातार अगर आप प्रिपरेशंस करोगे ना, लगातार कोशिश करोगे, तब जाके वो सफलता आपको मिलेगा। और 21,000 रुपये इसमें आपको सैलरी मिलने वाला है। देखो, 21,000, 21,000 रुपये सैलरी डेफिनेटली बहुत ही अच्छा सैलरी है, बहुत ही महत्वपूर्ण सैलरी है। बस कोशिश करना, और जितना ज़्यादा आपका कोशिश होगा, जितना ज़्यादा आपका मेहनत होगा, जितना ज़्यादा आपका हार्डवर्क होगा, उतने ही ज़्यादा आपके सपने और उतने ही ज़्यादा आपके ड्रीम्स और उतने ही ज़्यादा आपके ख्वाब जो है पूरे हो पाएंगे। देखो, मेहनत तो सभी स्टूडेंट्स करते हैं, तैयारी तो सभी स्टूडेंट्स करते हैं, लेकिन सपने सभी स्टूडेंट्स के पूरे नहीं हो पाते। कुछ ही स्टूडेंट्स होते हैं जिनके सपने पूरे हो पाते हैं, कुछ ही स्टूडेंट्स होते हैं जिनके ख्वाब, जिनके ड्रीम्स पूरे हो पाते हैं। अगर आप भी अपने सपनों को पूरा करना चाहते हो, यदि आप भी अपने ड्रीम्स को पूरा करना चाहते हो, तो उसके लिए आपको अभी से प्रिपरेशंस करना है, अभी से वर्क करना है, अभी से हार्ड वर्क करना है। और जितना ज़्यादा आप हार्ड वर्क करोगे, जितना ज़्यादा आप एफर्ट लगाओगे अपने पढ़ाई के ऊपर, अपने प्रिपरेशंस के ऊपर हार्ड वर्क करोगे, उतने ही ज़्यादा तुम्हारे सपने, उतने ही ज़्यादा तुम्हारे ड्रीम्स, उतने ही ज़्यादा तुम्हारे ख्वाब जो है पूरे हो पाएंगे। और देखो, कभी भी ये मत सोचना कि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा आसान है हमारे लिए, इस कॉम्पिटिशन से एग्ज़ाम्स को हम आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं, या ये चीज़ें हमारे लिए, ये भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम बहुत आसान है, ऐसी बातें बिल्कुल मत सोचना। आपको उसके लिए एफर्ट लगाना है। और ये चीज़ें भी बिल्कुल मत सोचना कि लोग हम पर भरोसा नहीं कर रहे हैं या उन्हें लगता है कि हमारा कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स क्वालिफाई नहीं होगा तो हम भी आगे बढ़ पाएंगे या फिर नहीं बढ़ पाएंगे, ऐसी मत सोचना। जब आपको अपने आप के ऊपर भरोसा हो है ना, स्वयं के ऊपर भरोसा हो, तो किसी को आपके ऊपर भरोसा है या नहीं है इससे आपका कोई मतलब नहीं होना चाहिए। सिर्फ आपको अपने पढ़ाई के ऊपर भरोसा रखना, सिर्फ अपने पढ़ाई के ऊपर कंसंट्रेट करना है। और जितना ज़्यादा आप अपने पढ़ाई के ऊपर भरोसा करोगे, पढ़ाई के ऊपर कंसंट्रेट करोगे, उतने ही ज़्यादा आप आगे बढ़ पाओगे। मैं यही बोलता हूँ कि अभी आपका टाइम सही नहीं चल रहा है, अभी आपका बुरा वक्त चल रहा है, अभी आपका ख़राब टाइम चल रहा है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आने वाला जो टाइम होगा, आने वाला जो वक्त होगा या आने वाला जो समय होगा ना, वो आज, आज जो चल रहा है समय वैसा ही होगा। एक वक्त आएगा जब आपका भी टाइम बदलेगा, जब आपका भी समय बदलेगा, देखो, टाइम जो है कभी भी बदल सकता है, कभी भी आपका भी टाइम आ सकता है। बस उसके लिए प्रेजेंट टाइम में मेहनत करना, उसके लिए प्रेजेंट टाइम में जो है काम करना, उसके लिए प्रेजेंट टाइम में हार्ड वर्क करना। और जितना ज़्यादा हार्ड वर्क करोगे, जितना ज़्यादा मेहनत करोगे, उतने ही ज़्यादा तुम्हारे सपने और उतने ही ज़्यादा तुम्हारे ड्रीम्स, उतने ही ज़्यादा तुम्हारे ख्वाब then पूरे हो पाएंगे। और शिक्षक बनने का जो आपका चाह है, टीचर्स बनने का जो आपका विज़न है, वो आपका क्लियर होना चाहिए। बस लगातार कोशिश करते रहो, लगातार मेहनत करते रहो, बिना किसी एक्सपेक्टेशंस के। अब काफ़ी स्टूडेंट्स को ये लगेगा कि हम बिना किसी उम्मीद लगाए कैसे तैयारी कर पाएंगे, तो इसी वजह से तो आप सफल नहीं हो। देखो, हर एक साल ग्रेजुएशंस की अगर हम बात करें तो लाखों के कैंडिडेट जो है ग्रेजुएशंस करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशंस करते हैं, लेकिन सिर्फ एक से दो परसेंट स्टूडेंट्स ही ज़िंदगी में आगे बढ़ पाते हैं और वो सफल हो पाते हैं, उनके सपने या उनके ड्रीम्स या उनके ख्वाब जो है पूरे हो पाते हैं। अगर आप अच्छे से मेहनत नहीं कर सकते, अगर आप अच्छे से तैयारी नहीं कर पाएंगे, तो इसमें आपका किसी भी तरह से सपने या किसी भी तरह से ड्रीम्स आपके पूरे नहीं हो पाएंगे। तो जितना ज़्यादा आप कोशिश करोगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा आप हार्ड वर्क करोगे, उतने ही ज़्यादा आपके सपने, उतने ही ज़्यादा आपके ड्रीम्स या उतने ही ज़्यादा आपके ख्वाब जो है पूरे हो पाएंगे। और कोई भी देखो, कोई भी सपना ना तो छोटा होता है और कोई भी सपना ना तो बड़ा होता है। बस उन सपनों को पूरा करने के लिए, उन ड्रीम्स को पूरा करने के लिए, उन ख्वाबों को पूरा करने के लिए आपको काम करना होगा। और जितना ज़्यादा आप काम करोगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा आप हार्ड वर्क करोगे, उतने ही ज़्यादा आप आगे बढ़ पाओगे, उतने ही ज़्यादा आपके सपने पूरे हो पाएंगे, उतने ही ज़्यादा आपके ड्रीम्स जो है पूरे हो पाएंगे। देखो, ड्रीम्स कम ट्रू तभी होता है जब जो सपने आप देखते हैं ना, उसके लिए लगातार मेहनत करना। और ये भी पता नहीं होता कि कितने दिन में या कितने टाइम में या कितने साल में वो सपने पूरे होंगे, लेकिन उसके लिए हमें कोशिश करना नहीं छोड़ना है। और जितना ज़्यादा आपका कोशिश होगा, जितना ज़्यादा आपका मेहनत होगा, जितना ज़्यादा आपका हार्ड वर्क होगा, उतने ही ज़्यादा आपके सपने पूरे हो पाएंगे, उतने ही ज़्यादा आपके ड्रीम्स या उतने ही ज़्यादा आपके जो है ख्वाब पूरे हो पाएंगे। तो जितना ज़्यादा हो सके काम करो, जितना ज़्यादा हो सके कोशिश करो, जितना ज़्यादा हो सके मेहनत करो। और जितना आपका मेहनत होगा, कोशिश होगा, हार्ड वर्क होगा, उतने ही ज़्यादा आप आगे बढ़ पाओगे, उतने ही ज़्यादा सपने या उतने ही ज़्यादा आपके ड्रीम्स फिर पूरे हो पाएंगे। इसलिए हमेशा जो है मेहनत करते रहना, हमेशा जो है कोशिश करते रहना है। और पचपन हज़ार सरकारी स्कूलों में जो है शिक्षक लगेंगे, बीएड व डीएलएड उत्तीर्ण अभ्यर्थी जो है इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। मैं यही बोलना चाहता हूँ कि हमेशा जो है कोशिश के ऊपर ध्यान देना, मेहनत के ऊपर भरोसा रखना, क्योंकि मेहनत आपका कभी भी ज़ाया नहीं होता। देखो, कॉम्पिटिशन से एग्ज़ाम्स क्वालिफाई नहीं होता, इसका मतलब ये नहीं है कि <laughs> आपने जो पढ़ाई किया, आपने जो प्रिपरेशंस किया, आपने जो तैयारी किया वो ज़ाया हो गया, कभी भी नहीं।
मेहनत, एफर्ट जो आप पढ़ाई करते हो कभी भी ज़ाया नहीं होता, किसी न किसी दिन किसी न किसी वक्त आ, वो चीज़ें आपका काम आता है। तो यही बोलना चाहता हूँ, रख हौसला वो मंज़र भी आएगा, रख हौसला वो मंज़र भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक कर न बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। क्योंकि जितने भी आपके फैमिली के दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं ना, वो क्या है पता है, वक्त के साथ लोग आपकी खैरियत नहीं आपकी हैसियत पूछते हैं। आप जब अभी आपको दोस्त यार ये सभी चीज़ें चल रहा होगा, लेकिन जब आप उनसे मिलोगे ना अपने दोस्त यारों के साथ, तो वो क्या पूछेंगे पता है, आपकी खैरियत नहीं पूछेंगे कि आपकी तबीयत कैसा है या क्या चल रहा है, आपके पास जॉब है या फिर नहीं, वो सीधा आपकी हैसियत पूछेंगे कि तुम्हारी हैसियत क्या है। तो इस बात को समझो, मेहनत करो, सपने आपके हैं तो उनके लिए जी जान से मेहनत करो, हार्ड वर्क करो, फिर देखना कि आपके सपने किस तरह से पूरे हो पाते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करके रख लेना एंड वीडियोस को जो है जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना। और इसी तरह से chhattisgarh में नए नए गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी से रिलेटेड, नए नए भर्ती परीक्षा से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियोस मिलते रहेंगे। बस जितना ज़्यादा हो सके मेहनत करना। Thank you so much. कोई डाउट्स हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना और आप सभी के कमेंट्स का रिप्लाई मैं अवश्य रूप से करूँगा। बस यही कहना चाहता हूँ कि मेहनत करो, कोशिश करो, कोशिश करोगे तो ही कामयाबी मिल पाएगा। Thank you so much. मिलते हैं।